Okay, welcome to today's class. आज हम समराइज कर लेते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में। In the previous lecture we have discussed superposition theorem, then Thevenin theorem and Norton theorem so far. So आज हम आपको ये बताएंगे कि थेवेनिन थ्योरम और नॉर्टन थ्योरम में क्या सिमिलरिटीज़ हैं और क्या रिलेशनशिप्स हम इनमें एस्टेब्लिश कर सकते हैं और how can we convert one type of equivalent circuit into another. तो ये देखेंगे आप, जैसा कि आपको इस डायग्राम में दिख रहा है जो अभी तक भी हमने पढ़ा है। तो अब मैं बहुत डिटेल्स में नहीं बोलूँगा, बस आप फेमिलियर हैं दोनों ही थ्योरम से, तो मैं शॉर्ट में बताऊंगा आपको। आप सारी बातों से जो इम्पोर्टेंट है वही मैं एम्फेसाइज करूँगा। So first thing is that we have some left in the left side, okay, so you can see three figures here. So in the first one we have a complicated network of all the resistors, voltage sources, current sources. In the middle one is the Thevenin equivalent circuit and in the right side Norton equivalent circuit is shown. तो आप थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट में देखिए आपके पास क्या है, ये मैं जूम कर रहा हूँ। VOC means open circuit voltage and RTH is the Thevenin resistance. तो ठीक है, वो ये OC के साथ में सीरीज में लगा हुआ है, ये इक्विवेलेंट सर्किट है थेवेनिन का। And in the right side Norton का इक्विवेलेंट सर्किट क्या होगा, current source ISC means short circuit current and RTH जो है पैरेलल में लगा हुआ है। हम इसको आर एन, I N और आर एन मैंने बताया था आपको प्रीवियस लेक्चर में, आई थिंक येस्टरडे। बट क्या है, अभी मैं दोनों को सेम रखने की कोशिश कर रहा हूँ और मैंने ये भी बताया था आर एन और आर टी एच सेम ही होता है, ठीक है। इन द थेवेनिन और नॉर्टन कोई भी हो, वो जो, जो रेजिस्टेंस आर टी एच होगा या आर एन है वो सेम ही निकलता है, हम सेम ही प्रोसेस करते हैं। तो इसलिए हम यहाँ पे आर टी एच ही लिख रहे हैं नॉर्टन में भी, और V O C and I S C is the difference. तो some differences is there and some similarity are also there. तो ये दोनों में ये सिमिलरिटी से आपको पता चलता है कि जो फर्स्ट वाला ओरिजिनल सर्किट था आपका, फर्स्ट वन, उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं इन दोनों में ही। इसका मतलब ये तीनों ही इक्विवेलेंट हैं, ठीक है, तीनों एक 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 दूसरे के बराबर हैं आपस में। तो जो भी आपका आउटपुट आएगा वो पहला, दूसरा और तीसरा तीनों का सेम आएगा। इसलिए आप क्या लिख सकते हैं, ये वाली इक्वेशन यहाँ से निकल सकती है, I S C is equal to V O C upon R T H, ठीक है। साफ साफ आपको दिख रहा है कि V O C upon R T H, आप मिडिल वन में भी देखते हैं थेवेनिन में, तो टोटल करंट जो हो जाएगी that is V O C upon R T H, और यहाँ देखते हैं तो I S C इसको कह सकते हैं आप नॉर्टन में।
Because all are equivalent. So I S C equal to V O C upon R T H से आप निकाल सकते हैं आर टी एच। ये यहाँ पे मैं और जूम कर रहा हूँ इसको, ये R T H equal to V O C upon I S C. तो आर टी एच जो थेवेनिन रेजिस्टेंस या नॉर्टन रेजिस्टेंस है, equivalent resistance, that is equal to V O C upon I S C, open circuit voltage divided by short circuit current. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, क्योंकि आप अब ऐसा कर सकते हैं कि आप आर टी एच निकालने के बजाय कभी-कभी वी ओ सी आपको निकाल लिया, सीधा I S C निकाल के आर टी एच निकाल लिया। मतलब कोई भी दो चीज़ें नोन है और एक अननोन है तो आप आराम से निकाल सकते हैं। It can sometimes be useful. अब इसके बाद हम देखते हैं आ, कैसे ट्रांसफॉर्मेशन दोनों के बीच में, ठीक है। Again we are showing here Thevenin equivalent circuit and Norton equivalent circuit which are same, ठीक है, रिप्रेजेंट सेम ही कर रहे हैं दोनों। तो इससे जो हमने शुरू में पढ़ा था, एक स्टार्टिंग में शायद मैंने बताया था voltage ideal current source, ideal voltage source. तो आइडियल वोल्टेज सोर्स को आइडियल मतलब करंट सोर्स में कैसे कन्वर्ट किया जाए और करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब उस दिन तो मैंने बताया ही था, लेकिन आज ये और क्लियर हो जाएगा आपको, because now you know what is a Thevenin equivalent circuit and what is a Norton equivalent circuit. As you can see in the screen, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहला वाला थेवेनिन वाला आपको क्या दिखाता है, एक आइडियल वोल्टेज सोर्स लगा हुआ है यहाँ पे। आइडियल नहीं कहेंगे चलो अभी इसे, because ideal का तो रेजिस्टेंस ज़ीरो होता है, बट अभी हम बोलेंगे कि चलो ये वी ओ सी एक वोल्टेज सोर्स है having internal resistance R T H, ठीक है। बाकी जो भी एक्स्ट्रा रेजिस्टेंसेस होंगे वो हम नहीं दिखा रहे हैं अभी। ये, ये हो गया। और राइट साइड में नॉर्टन में क्या है, एक करंट सोर्स है with its internal resistance R T H. तो अब क्या करना है आपको, आ, अगर आपको वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, टोटल करंट निकाल लेंगे। जैसे कि थेवेनिन वाले में करंट क्या आएगी, V O C upon R T H, और इस करंट को जैसे कि आप देख सकते हैं I S C जो आ रही है यहाँ पे अभी नॉर्टन, तो वो ये वाला नॉर्टन में ही कन्वर्ट हो जाएगा। जब भी वोल्टेज सोर्स को करंट में बदलना है तो ये ऐसा ही बनेगा, क्योंकि वोल्टेज को करंट में सोर्स में बदलने के लिए आपको उसका इंटरनल रेजिस्टेंस पैरेलल में लगा देना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं वी ओ सी के साथ आर टी एच सीरीज में है या I S C के साथ आर टी एच पैरेलल में है। इस तरह से वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में कन्वर्ट करना बहुत आसान है, ठीक है। आफ्टर that अब let us take an example, ठीक है। अब हम देखते हैं, सपोज ये एक सर्किट है, इस सर्किट को हमारा क्वेश्चन ये है कि determine Thevenin and Norton equivalent circuit of the following circuit. मतलब एक ही सर्किट से हम देखते हैं कि कैसे इसको थेवेनिन में कन्वर्ट करना है और कैसे नॉर्टन में करना है, और जो हमने अभी अभी पढ़ा उस रिलेशन को भी देख लेंगे इसके साथ साथ कि V O C, I S C और आर टी एच का जो रिलेशन है। तो ठीक है, अब आप फेमिलियर हैं तो कैसे करेंगे, आ, पहले थेवेनिन से कर लेते हैं और नॉर्टन से, दोनों को साथ साथ कर लेते हैं, ठीक है।
हाँ तो यहाँ पे ये सर्किट है, इसको मैं यहाँ पे जूम कर रहा हूँ, सॉरी, हम्म, ये मैंने सर्किट को जूम कर लिया है। अब आपको सबसे पहले you have to find out in Thevenin V O C means open circuit voltage. Open circuit means आपके आउटपुट टर्मिनल ओपन होने चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं ये वाले ये टर्मिनल हैं, ये ओपन है ऑलरेडी, ठीक है, तो ये ओपन ही है, there is no load. आपको just you have to find out the equivalent circuits Thevenin और नॉर्टन। तो थेवेनिन के लिए वी ओ सी निकालने के लिए आपको देखना है कि because now this, this is open, so no current will flow through this 12 ohm resistor, यहाँ से तो कोई करंट फ्लो नहीं होगी, ठीक है, because आगे कोई ब्रांच है ही नहीं कनेक्टेड। तो अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से शुरू हुआ करंट, जो करंट इस इधर से आ जाएगी, ठीक है, ये करंट इतना ही सर्किट रहा। तो अब क्या है, 30 वोल्ट सोर्स है, 10 kilo ohm R one and R three ten kilo ohm, जो कि पूरा का पूरा एक सिम-, सिंपल नेटवर्क बन रहा है सीरीज में। So R one and R three will be in series. तो आपकी टोटल रेजिस्टेंस 10 एंड 10 20 हो जाएगा, और करंट कितना आ जाएगा यहाँ पर से, जो करंट आएगा which that will be 30 divided by 20, ठीक है, ये तो आपका करंट आया। अब आपको ओपन सर्किट वोल्टेज निकालना है, तो open circuit voltage will be across this R three, जितना ओ वी ओ सी है ये वाला, वो अक्रॉस आर थ्री के अक्रॉस जितना होगा वही होगा। तो वी ओ सी निकालने के लिए total current into R three कर देंगे, तो this current 30 divided by 20 into 10, तो ये कितना आता है आपका थ्री बाई टू, ठीक है, three by two means no thirty ये आएगा तो 15 आ जाएगा मीन्स, ठीक है, 15 वोल्ट आ जाएगा। ये आंसर आ गया आपका। ये, ये पहला काम आ, आ, क्या हो गया, ये, आ, V O C, V O C sim-, simple है। इसके बाद का क्या काम होता है, दूसरा, दूसरा काम होता है आपका आर टी एच निकालना, ठीक है। अब आर टी एच निकालते हैं हम। आर टी एच निकालने के लिए, हाँ, आर टी एच निकालने के लिए again you have to, um, open the output, uh, terminal, जो लोड है उसको ओपन कर दिया। तो इस तरफ से आप देखेंगे, हमेशा ये ध्यान रखेंगे, remember that you will always look from the load terminals, ठीक है, लुकिंग बैक। तो यहाँ से देखते हुए आपका टोटल रेजिस्टेंस कितना आएगा इस सर्किट का, और उस समय पर आपका इंटरनल ये वाला है 30 वोल्ट को आप रिप्लेस कर देंगे इंटरनल रेजिस्टेंस से, मीन्स कि शॉर्ट सर्किट। तो ये तो शॉर्ट हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, ये खत्म हो गया इधर। अब आपके पास 10 R one R two R three बचे हुए हैं, जिनमें से आप राइट, अ, पीछे की तरफ से यहाँ से लोड की तरफ से देख रहे हैं तो यहाँ से क्या आएगा, टेन ओम ये are to, इसके साथ सीरीज में क्या है, आर वन और आर थ्री का parallel combination. So R two यहाँ कहीं पे लिखा हुआ है नीचे, यहाँ सबसे लास्ट में ये वाला, ये मैंने पॉइंट आउट कर दिया, R two plus R one parallel R three. आप देखेंगे टेन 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 ही है, सबसे सिंपलेस्ट केस है, तो टेन और टेन का पैरेलल पाँच बनता है, मतलब हाफ हो जाता है, इसलिए टोटल फिफ्टीन हो जाएगा ये वाला, ठीक है। तो आर टी एच is fifteen. अब यहाँ पे आप स्क्रीन में देख रहे हैं तो मैंने V O C R T H बता दिया थेवेनिन के लिए, but I S C Norton के लिए निकालना पड़ता है। तो I S C कैसे निकलेगा, ये बीच में दिखाया गया है आपको यहाँ पर से नीचे इसमें। अब I S C कैसे होता है, I S C के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आ, शॉर्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो सर्किट को पहले शॉर्ट करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि इसमें आप देखें सेकंड, इसमें अगर शॉर्ट कर देता हूँ मैं इनको, ये इन दोनों को ऐसे मिक्स कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे लोड टर्मिनल्स को, ठीक है। Now this is short. तो अब शॉर्ट सर्किट करंट मीन्स ये यहाँ करंट कौन कितनी करंट फ्लो करेगी ये निकालना है आपको, ठीक है, फॉर नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट। तो इस समय पे अब यहाँ कितनी करंट फ्लो करेगी, जितनी इसके थ्रू करेगी। अगर यहाँ से करंट ही कुछ फ्लो करती है तो फिर ये यहाँ are to के थ्रू कितनी आ रही है और इधर आर थ्री के थ्रू भी जा रही है कुछ, तो जितनी भी डिवाइड होगी, जो हम बहुत बार बता चुका हूँ अब तक कि कैसे how the current is divided, तो यहाँ पे आपको जितनी करंट are to के थ्रू जाएगी वही करंट हमें चाहिए, I S C will भी उतनी ही होगी। तो अब पहले तो टोटल रेजिस्टेंस से पहले करंट निकाल लेते हैं। तो टोटल रेजिस्टेंस कितना आएगा, अब टोटल रेजिस्टेंस आएगा R one, this R one plus R three parallel R two, ठीक है, इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो यहाँ कहीं पे लिखा होगा, ये नीचे लिखा हुआ है देखिए डिनोमिनेटर में, R one plus R three parallel R two, ये क्या है total resistance. So when we will divide, uh, V S through this resistance, तो ये वी एस है और ये डिवाइड कर दिया इससे, तो हमको क्या मिलता है टोटल, टोटल करंट, पहले यहाँ से आने वाली करंट, ठीक है, ये वाली करंट मिल गई। टोटल करंट यहाँ से फ्लो कर रही है, ये आई टू मिली एम्पियर, ठीक है, टू मिली एम्पियर यहाँ से आया, two milli ampere. Now how it will be divided into R two and R three branch, कहाँ कितना जाएगा। जब are to के लिए आपको निकालना है तो आप करेंगे R three divided by R two plus R three, ये ठीक है, R three divided by R two plus R three multiplied by the total current, means I one S C या टू मिली एम्पियर जो है हमारा, तो two milli ampere will be divided like equal equal ही हो जाएगा, because are to और R three are same, so one milli ampere will be the current, ठीक है, शॉर्ट सर्किट करंट। तो यहाँ से अब आर टी एच हमने पहले भी निकाल लिया है, बट आर टी एच का जो रिलेशन अभी हमने एस्टेब्लिश किया था बिटवीन थेवेनिन एंड नॉर्टन, तो आर टी एच ये भी आपका निकल सकता है, सेम ही आएगा।
If now you know the VOC and ISC, so VOC और ISC से RTH equal to VOC divided by ISC, 15 by 1 milliampere, so it will be 15 kilo ohm. Always, uh, keep in mind that, that units will be correct. ठीक है, यूनिट्स जो हैं वो should be correct. आप सही यूनिट का यूज करें तो 15 बाई 1 जल्दबाजी में आप 15 कर देते हैं, बट एक्चुअली क्या है 15 volt and 1 milli ampere, so it will come as 15 kilo ohm. और अभी हमने आर टी एच वैसे भी निकाल लिया था जो हमने कन्वेंशनली पढ़ा है, तो both are coming as 15 kilo ohm. तो ये सर्किट में आपका इक्विवेलेंट सर्किट क्या बनेगा अब देख लेते हैं हम। ये बन गया। So now you can see these are the Thevenin equivalent circuit and the Norton equivalent circuit of the original circuit which was given in the numerical problem. तो वो जो प्रॉब्लम था उसमें से हमने क्या किया, देखो वी 15 वोल्ट और 15 किलो ओम लग गया थेवेनिन, और नॉर्टन में क्या है 1 मिली एम्पियर एंड पैरेलल में 15 किलो ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। ये आपका आंसर है। ठीक है, now I, I think that things would be clear to each and every one. अब तो बहुत सारा हमने काफ़ी इसका प्रैक्टिस कर लिया है, अब बहुत क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम। तो ये एक थ्योरम है, ये भी इम्पोर्टेंट है कि ये क्या कहता है, इसका स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। The maximum power is transfer from a source to a load when the load resistance is equal to the internal source resistance. ठीक है, और थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इस सर्किट को। इस सर्किट में आप वी एस देख रहे हैं, एक वोल्टेज सोर्स, आर एस इसका एक इंटरनल रेजिस्टेंस है, A and B are the load terminals and R L is the load connected between these terminals. तो आपका ये मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र ये कहता है कि वी एस जो आपका सोर्स है, इस सोर्स से आपके लोड में पावर कब मैक्सिमम ट्रांसफ़र होगा। पावर मतलब उसमें कुछ करंट पास करेगा, करंट पास करेगा तो टोटल वोल्टेज ड्रॉप होगा, तो जितना भी वो वोल्टेज और करंट आएगा, जो पी पावर आप निकालना है आई स्क्वायर इंटू are या फिर वी स्क्वायर अपॉन are, जो भी वो पावर होगा ट्रांसफ़र टू लोड, वो वेरी करेगा। ठीक है, वो, वो, वो कब वेरी करेगा, आर एस और आर एल की वैल्यू क्या है इस पर डिपेंड करेगा। आर, आर एल आर एस से कम है या ज़्यादा है, तो आर एल अगर आर एस के एग्जैक्टली इक्वल होगा, means R L means load resistance and source resistance are equal, then we will have the maximum power transfer to the load. ये है maximum power transfer theorem. Simple है, याद करना भी आसान है कि सोर्स का रेजिस्टेंस जितना है आर एस, वो अगर लोड के रेजिस्टेंस के इक्वल है then maximum power will be transfer.
और ऐसे में हम बोलते हैं कि ये मैच हो रहा है, मीन्स मैचिंग लोड बोलते हैं इसको, इस कंडीशन को, ठीक है। इसको और देख लेते हैं, इसका थोड़ा प्रूफ देख लेते हैं कि कैसे ऐसा आता है कि आर एल और आर एस जब इक्वल है तभी मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र होगा, अदरवाइज कम होगा। तो दिस इज़ द प्रूफ, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। आप देखेंगे अगेन सेम सर्किट है, पावर क्या होगा, V L into I L, मैंने अभी अभी आपको बताया, ठीक है। तो पावर जो होगा ये V L into I L, और वी एल कैसे आएगा, इस सर्किट में क्या है, total resistance R S plus R L है, ठीक है। टोटल रेजिस्टेंस क्या है, R S plus R L. तो अगर इसको इससे डिवाइड करें वी एस को तो टोटल करंट आ जाएगा हमारे पास, ओके। तो टोटल करंट आ जाएगा और वही करंट आपका पूरे सर्किट में फ्लो करेगा, ये यहाँ से पूरा इस सीरीज में है तो सेम ही करंट फ्लो करेगा सीरीज में। सो I L अगर मैं लिखता हूँ इसे, I L will be V S upon R S plus R L, ये है current flowing through the load. और V L into I L आपको पावर निकालना है तो वी एल क्या हो जाएगा, आई, I L को आर एल से मल्टीप्लाई कर दें आप सिंपली, ठीक है। तो आई स्क्वायर are से भी कर सकते हैं, कैसे भी कर लें। यहाँ पे जो इस तरह दिखाया गया है ये है आपका, सॉरी ये वाला पूरा, ये पूरा आ गया आपका वी एल और ये वाला आ गया आपका I L, ठीक है। तो I L into V L या आई स्क्वायर are बन रहा है यहाँ पे ये, तो ये टोटल कितना बन रहा है आपका, R L into V S square upon R L plus R S का स्क्वायर। Then अब आप देखते हैं कि कैसे, uh, how, how the P L will vary according to the value of R L. तो आर एल के हिसाब से पी एल वेरी होगा, इस इक्वेशन से बन जाएगा, पी एल और आर एल में इक्वेशन आ गया है। तो आप देख रहे हैं आर एल ज़ीरो है, if R L is zero then P L is zero, okay. But R L अगर बहुत ज़्यादा हो गया है इनफाइनाइट, because R L आपका न्यूमरेटर में भी है डिनोमिनेटर में भी है, अगर आर एल बहुत ज़्यादा हो जाएगा तब भी तो आपका कम ही हो जाएगा पी एल, ठीक है, because नीचे स्क्वायर में है तो वो ज़्यादा डोमिनेट करेगा। So P L again will be zero at very high value of R L, means if you can take it infinite, P L again will be zero. तो आपको कह सकते हैं आप, अगर मैं ऐसा एक ग्राफ खींचता हूँ, इस तरह से एक प्लॉट करता हूँ, ठीक है, ये अगर यहाँ है पी एल एंड यहाँ है आर एल, तो आर एल की बहुत कम वैल्यू पे भी पी एल बहुत कम है, ठीक है, ऐसे कुछ ये बढ़ेगा और ऐसे कुछ नीचे को डिक्रीज करेगा। सो आर एल बहुत कम है, ज़ीरो के नज़दीक है, then P L is very low, zero ही है। And when R L increases P L increases, but after certain value again when R L is very high P L again decreases. तो आप कह सकते हैं कि there must be a certain value, ये इस टाइप का कोई एक वैल्यू है आर एल का जहाँ पे पी एल मैक्सिमम है। वो मैक्सिमम वैल्यू जो होगा उस समय आपको कह सकते हैं कि वो कांस्टेंट हो गया है कुछ देर के लिए, बहुत ही छोटे से टाइम के लिए, लेकिन वो कांस्टेंट है वहाँ पे। मीन्स अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे आप आर एल के साथ पी एल को, del P L del R L, ठीक है, ये जो होगा ये उस समय ज़ीरो हो जाना चाहिए एट that point. उस पॉइंट पे हम आपको कहेंगे कि मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र होगी। तो देखते हैं, चलो इसको यहाँ पे किया हुआ है ये del P L by del R L ये वाला। तो ये आपका डिफ्रेंशिएशन करना है सिंपली, कुछ नहीं है, बहुत आसान है। आर एल के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया है तो आपका R L equal to R S ये कंडीशन आ गया, ये वाला कंडीशन। तो इस कंडीशन को कहते हैं हम मैच कर दिया हमने लोड को, और maximum power will be transferred R L equal to R S, ठीक है। और मैक्सिमम पावर उस समय पर कितना ट्रांसफ़र होगा, इस इक्वेशन से आप निकाल सकते हैं। आर एल को आर एस के बराबर रख दीजिए तो is it is coming as V S square upon four R S, okay fine. एक, एक इक्वेशन, ये क्वेश्चन भी देख लेते हैं, इस पर एक बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं इससे, क्योंकि R L equal to R S एक कंडीशन है जो याद रखना है आपको। सर्किट अब आपको पता है, समझ में आ रहा है। ये एक सर्किट दे दिया आपको, ten volt voltage source is given, fifty ohm resistance R S है उसका internal source resistance, and R L is fifty ohm, तो बोथ are same, ठीक है, मैचिंग हो रहा है यहाँ पे। पूछा क्या गया है कि मैक्सिमम पावर कितना ट्रांसफ़र होगा, ठीक है, तो कितना ट्रांसफ़र होगा बताइए, टोटल करंट कितना हो गया। पहले तो इसका 50 प्लस 50 ओम करके आपको निकाल लीजिए, तो हंड्रेड ओम इसका टोटल रेजिस्टेंस आ गया, ठीक है। तो टेन अपॉन हंड्रेड कर लीजिए, हाँ V L square over R L भी कर सकते हैं, सबसे इजी जो इसमें किया हुआ है वो भी, वो तो बहुत ईजी है, खैर सीधे ही कर दिया है V L square over R L, ठीक है। बट उसको निकालना पड़ेगा ही, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ ज़रा थोड़ा सा कैलकुलेशन, ठीक है। तो इस कैलकुलेशन में हम क्या करते हैं, देखिए इसको मैं करता हूँ। सबसे पहले करंट कितना फ्लो करेगा, यहाँ से करंट फ्लो करेगा, पूरे सर्किट में एक ही करंट फ्लो करेगा, सीरीज में है पूरा। तो I L equal to टेन अपॉन हंड्रेड, ठीक है, V upon R ten upon hundred कितना आ गया, जीरो पॉइंट वन क्या वोल्टेज एंड ओम है तो एम्पियर आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन एम्पियर। अब ये I L आ गया तो I L square R L कर लीजिए सीधा सीधा सिंपली, we upon are भी कर सकते हैं, बट अगर आप दोनों ही तरीके से कर सकते हैं। I L निकल ही चुका है तो वी की कोई ज़रूरत ही नहीं है, तो P L will be I L square R L, तो ये पॉइंट वन स्क्वायर, स्क्वायर हो जाएगा और आर एल फिफ्टी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बनता है point zero one, zero point zero one into fifty, तो ये कितना आया पॉइंट फाइव वॉट, जो कि यहाँ पे आपको आंसर भी दिया गया है, ठीक है। Both ways you can do, आप you can either use V L square over R L, आप वी निकालना पड़ेगा, या I L square R L सीधा ही निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। आज हमने सारा ही इलेक्ट्रॉनिक्स की जितनी बेसिक थ्योरम्स थी जो हमें सिंप्लीफाई करने के काम आती हैं कई बार कई कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स में, क्योंकि हमने तो अभी एग्जांपल्स के तौर पे एक या दो सोर्स लिए और एक या दो रजिस्टर्स लिए, लेकिन बहुत सारे जब सोर्सेज हैं एंड बहुत सारे रजिस्टर्स हैं, तब in that case these theorems are very helpful, ठीक है। सुपरपोजिशन थ्योरम है, Thevenin, Norton and now maximum power transfer theorem, ये चार थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है और अभी के लिए हम इसको समराइज भी कर दिया है आज। अब नेक्स्ट टाइम पे हम, अ, स्टार्ट करेंगे डायोड, ठीक है, जो कि एक पैसिव कंपोनेंट होता है, अ, सॉरी एक्टिव कंपोनेंट होता है, अ, क्योंकि अभी तक हमने पैसिव पढ़े हैं resistor, inductor and capacitor, L C R, ठीक है। बट अब हम, अ, active components like diode and transistor we will see, और इन एक्टिव कंपोनेंट्स से ही आपका धीरे धीरे इलेक्ट्रॉनिक्स आगे को बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स एडवांस होगा, किस तरह से you can control the current, ठीक है, ये इंपॉर्टेंस है। अदरवाइज आप क्या है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करेंगे, जो मैंने बहुत शायद I think I have discussed in first lecture कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में फ़र्क है। यही फ़र्क है कि आप डायोड और ट्रांजिस्टर टाइप के कंपोनेंट्स का यूज करके ऐसे सर्किट्स बना सकते हैं which are, uh, used in controlling the current flowing through the circuit. आप किस समय कितना करंट कर को कंट्रोल करवा सकते हैं, और ट्रांजिस्टर इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है और उसका यूज़ भी होता है फिर बहुत सारे इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स में, यहाँ तक कि कंप्यूटर्स में और एडवांस कंप्यूटर्स में फिर आईसीज इंटीग्रेटेड सर्किट्स का यूज का किया जाता है। So which is nothing but a Very thin and small and thin wafer, silicon wafer होता है, जिसके ऊपर on which we can fabricate millions of components या ट्रांजिस्टर्स। उसके से क्या होता है, आपका जो एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स में आजकल की टेक्नोलॉजी में क्या है कि आपका साइज छोटा होता जा रहा है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स का, डिवाइसेस का, बट आपकी परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा होती जा रही है। तो ये सब भी हम slowly we will try to discuss it. Thank you.